बिलासपूर में एक नाबालिक के अफरन के बाद रेप का मामला सामने आया है आठवी क्लास में पढ़ने वाली एक छात्रा की मांग में स्कुल वापस आते वक्त आरोपी ने सिंदूर खर दिया इतना ही नहीं आरोपी ने बच्ची के गले में मंगल सूत्र डाला और फिर उसका अफरन कर लिया घटना के एक सप्ताह बाद जब लड़की बुधवार को वापस घर आई तो घरवालों को अपनी आप बीपी सुनाई पुलिस ने आरोपी को ग्रफतार कर जेल भेश दिया है जानकारी के मुताबिक बिलासपूर के सिर गित्ती थाना क्षेत्र के एक स्कुल में पढ़ने वाली 16 वर्षिय नाबालिक छात्रा 29 दिसंबर को स्कुल से वापस नहीं आई घरवालों ने तलाश करने के बाद मामले में अफरन की आशंकत जताते हुए एफा यार दर्ज कराई जिसके बाद पुलीस ने लड़की की तलाश शुरू कर दी इसी बीच बुद्वार को लड़की घर पहुची और पूरी घटना की जानकारी अपने परिवार वालो और पुलीस को दी लड़की ने बताया कि आरोपी विशाल यादव उसे स्कूल से निकलने के बाद अपने साथ ले गया और उसकी मांग में जबरन सुन्दूर भरते हुए उसे मंगल सुत्र पहनाया इसके बाद आरोपी ने लड़की का रेप किया लड़की के बयान के बाद पुलीस ने किस वरशी आरोपी विशाल यादव की तलाश शुरू की मोबाइल की लोकेशन के आधार पर पुलीस तोरवाक शेत्र के देवरिक खूर्द पहुची जहां आरोपी अपने घर में छीपा था पुलीस ने वहीं से आरोपी को गिरफतार कर जेल भेज दिया